आ, बाकी सब आपस में जुड़ते रहेंगे, तुम लोग ग्रुप में शेयर कर दिए होगे। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आज की बारी है हम लोग का, ऐसे हमारा रिप्रोडक्शन चल रहा है, जनरल रिप्रोडक्शन चल रहा है। तो लास्ट क्लास में हम लोग एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में अलग अलग टाइप्स पढ़े थे और अलग अलग प्रोसेस पढ़े थे। तो आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं Sexual Reproduction, ठीक है। तो Sexual Reproduction क्या होता है? Development of new individuals through formation and fusion of gametes. मतलब गैमेट्स के फॉर्मेशन प्लस फ्यूजन से जो नया इंडिविजुअल का फॉर्मेशन होता है उसे हम लोग कहते हैं Sexual Reproduction, ठीक है। अगर सिंपली Sexual Reproduction का डेफिनेशन बोले तो मतलब यहाँ पर कि सेक्स गैमेट्स या गैमेट्स इन्वॉल्व होना कंपलसरी है, वो भी गैमेट्स के फॉर्मेशन के साथ साथ गैमेट का फ्यूजन होना जरूरी है, बोले तो फर्टिलाइजेशन होना जरूरी है। आगे हम लोग इसके बारे में डिटेल देखेंगे। मतलब किसी कोई इंडिविजुअल का अगर फॉर्मेशन हुआ है, मतलब कोई अगर इंडिविजुअल डेवलप किया है न्यू इंडिविजुअल, तो उसमें फॉर्मेशन होना चाहिए गैमीट का, ठीक है, और फ्यूजन होना चाहिए गैमीट का आपस में, मतलब दो गैमीट का आपस में फ्यूजन होगा तभी जाके वो फर्टिलाइजेशन होगा और तभी जाके Sexual Reproduction कहलाएगा। अगर यहाँ पर एक ही पेरेंट है और वहाँ पर गैमीट का फॉर्मेशन तो हुआ लेकिन कोई फ्यूजन नहीं है, तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहलाएगा, जिसमें कि हम लोग पढ़े भी थे थ्रू गैमीट्स। तो यहाँ पर इसका कुछ प्रोसेस है, ठीक है, यहाँ पर कुछ प्रोसेस है, मतलब formation of gamete plus fusion of gamete को Sexual Reproduction कहेंगे, तभी जाके वहां पर वेरिएशंस क्रिएट होगा। तो अब क्या क्या है स्टूडेंट्स, क्या क्या है कैरेक्टरिस्टिक ऑफ Sexual Reproduction, ये हम लोग डिटेल में देखते हैं। पहला नंबर स्टूडेंट्स आपको बता दूं कि तुम लोग आ, अच्छा पहला नंबर लास्ट डे जो क्लास नहीं हुआ तो उसमें मुझे फीवर आ गया था, तो मुझे शक हुआ कि कहीं कोरोना तो नहीं पकड़ लिया, क्योंकि मेरे आसपास में कई सारा केस आ गया है, पता होगा तुम लोगों को। अच्छा, जो डिगबोई में रह रहे होगे पता होगा, मैं आनंदोपारा में रहता हूँ और आनंदोपारा में भी केस आ गया है, प्लस आरजी रोड यहाँ नज़दीक में, वहाँ पर भी केस आ गया। तो मुझे शक हो गया था कि <laughs> कहीं कोरोना तो नहीं है, लेकिन शाम होते होते ठीक हो गया, इसीलिए तुम लोग को इन्फॉर्म भी नहीं किया। लेकिन नॉर्मली अगर जिस दिन तुम लोग का क्लास का टाइमिंग फिक्स है पाँच दस मिनट, क्योंकि तुम लोग के क्लास के पहले भी एक क्लास होता है नेट का क्लास, एनईटी का, तो उसमें क्लास हो रहा था, तो उसमें पाँच दस मिनट अगर लेट से छूटेगा तो तुम लोग का क्लास में डिले हो सकता है, ठीक है। तो इस बात को, लेकिन तुम लोग टाइम पे आ जाया करोगे। टाइम है एट थर्टी ए एम, ये तुम्हें अच्छे तरीके से पता है। अगर तुम लोग neet की तैयारी करने वाले हो, अगर तुम लोग neet की तैयारी कर रहे हो तो तुम्हारे में अलेवन एंड ट्वेल्व दोनों का क्वेश्चन आएगा और दोनों को सही ढंग से पढ़ना जरूरी है। तो अलेवन का क्लास मतलब सेकेंड फर्स्ट ईयर का जो अलेवन का क्लास होता है ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे, और जो ट्वेल्थ का क्लास है मतलब तुम लोग का सेकेंड ईयर वाला का होता है मंडे, Wednesday and Friday. और संडे के दिन क्लास बंद नहीं होता, संडे के दिन क्विज हुआ करता है, मेंटी क्विज। तुम लोग अगर उस क्विज में पार्टिसिपेट नहीं किए थे, मुझे पता है तुम लोग पार्टिसिपेट नहीं किए थे, लेकिन तुम लोग के लिए भी कंपलसरी था। अगर तुम लोग neet का तैयारी करने वाले हो, जिसका एम है कि neet का तैयारी करना, तो ये दोनों क्लास को ज्वाइन करोगे, अलेवन और ट्वेल्थ दोनों के क्लास का मतलब रेगुलर तुम पर होगे। अगर तुमको सिंपली ट्वेल्थ पास करना है तो तुम one Monday, Wednesday, Friday and Sunday को अगर क्विज या टेस्ट हुआ तो उसमें ज्वाइन करोगे, ठीक है। मतलब कभी एट का, कभी अलेवन का होगा तो कभी ट्वेल्थ का होगा, तुम लोग को टाइम टेबल पहले से दे दिया जाएगा। और अगर सिंपली अलेवन का है तो ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे और संडे, यही दिन है। अभी तत्काल में कुछ दिनों के बाद से अलेवन ट्वेल्थ दोनों रेगुलर हो जाएगा, क्योंकि सिलेबस बहुत बड़ा है बायोलॉजी का और neet में एक एक चीज़ पढ़ना पड़ेगा। इवन अगर स्टेट बोर्ड का एग्जाम का एग्जाम की तैयारी भी कर रहे हो तो उसमें भी अगर 90, 96, 98, 100% अगर मार्क्स लाना है तो उसके लिए ये सब कुछ अच्छे तरीके से पढ़ना पड़ेगा, ताकि क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए, एक भी क्वेश्चन छूटने ना पाए, neet में भी प्लस बोर्ड में भी, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ, तो स्टूडेंट्स हम लोग देखते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Sexual Reproduction. तो कैरेक्टरिस्टिक ऑफ Sexual Reproduction में क्या क्या है? पहला, इट इज यूजुअली बायपेरेंटल, मतलब ये बायपेरेंटल होगा, यहाँ पर मदर फादर होगा, मतलब यहाँ पर दो पेरेंट्स होगा। अगर दो पेरेंट्स नहीं हुआ, एक ही पेरेंट्स होगा, तो हम लोग पढ़े थे Sexual Reproduction का कैरेक्टरिस्टिक में यूनिपेरेंटल। यहाँ पर है बायपेरेंटल, बाय मतलब यहाँ पर देख रहे हो बाय मतलब दो पेरेंट होगा। गैमेट्स आर ऑलवेज फॉर्म्ड, मतलब यहाँ पर गैमेट्स का तो फॉर्मेशन होगा ही होगा भाई, गैमेट्स का फॉर्मेशन होगा तभी तो गैमेट का फ्यूजन होगा, मतलब यहाँ पर गैमेट तो फॉर्म्ड होगा ही होगा। और फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस, और गैमेट का फॉर्मेशन भी होगा प्लस फर्टिलाइजेशन भी होगा, तभी वो Sexual Reproduction कहलाएगा। It involves both meiosis and mitosis. तुम लोग जब फर्स्ट ईयर में थे अलेवन में, और जो अलेवन में हो वो पढ़ोगे कि यहां पर meiosis and mitosis cell division क्या होता है। मियोसिस माइटोसिस तुम लोग ऑलरेडी जानते हो, लेकिन फिर भी मैं बताता हूं। अगर माइटोसिस में क्या होता है, अगर माइटोसिस डिवीजन है तो यहां पर एक से दो, दो से चार ऐसे करके बनता है, मतलब वन सेल से दो सेल का, मतलब एक सेल है इससे दो सेल बनता है और नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम होता है। अगर ये टू एन है तो ये भी टू एन ही होगा। लेकिन अगर मियोसिस की बात करें, मियोसिस एक सेल है, एक सेल से चार सेल का फॉर्मेशन होगा, चार सेल, फोर सेल, इसीलिए इसको रिडक्शन डिवीजन भी कहा जाता है। रिडक्शन डिवीजन या इक्वेशनल डिवीजन। या माइटोसिस में एक सेल से दो सेल बना, मियोसिस में एक सेल से चार सेल बना। यहाँ पर क्रोमोसोम अगर टू एन है तो यहाँ पर क्रोमोसोम एन हो जाएगा, आधा हो जाएगा। मतलब माइटोसिस में क्रोमोसोम में कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन मियोसिस में फर्क पड़ा गेम गैमिट में। क्यों? क्योंकि मियोसिस में जब आधा होगा तभी तो जब फ्यूजन होगा तो फिर से टू एन रिस्टोर हो जाएगा, ठीक है। तो क्रोमोजोम मतलब यहाँ पर जो जीन है रिस्टोर करने के लिए यहाँ पर मियोसिस डिवीजन होता है। अब माइटोसिस इसलिए ताकि नंबर बढ़ाने के लिए, ठीक है, एक से दो, दो से चार, तो मियोसिस, तो माइटोसिस वहां पर होता है, खास करके स्पर्म सेल में होता है। तुम लोग देखोगे आगे जब हम लोग बताएंगे गैमिटोजेनेसिस, तो गैमिटोजेनेसिस में हम लोग देखेंगे कि मियोसिस एंड माइटोसिस दोनों कैसे होता है। लेकिन यहाँ पर माइटोसिस तो होगा, लेकिन यहाँ पर एक एक्स्ट्रा ऐड होगा meiosis. So it involves both meiosis and mitosis. जो Sexual Reproduction होगा यहाँ पर ये दोनों इन्वॉल्व होगा। क्लियर है? और स्टूडेंट्स बता दूं कि तुम लोग को जो नोट्स दिया जाएगा, जो नोट्स प्रोवाइड किया जाएगा, वो सिंपली ये पीडीएफ दिया जाएगा, लेकिन इसमें जो पीला कलर या लाल कलर या ब्लू कलर से जो लिखते हैं ये तुम लोग को नहीं दिया जाएगा, इसीलिए तुम लोग कॉपी रख लिया करना। कॉपी रखते होगे डेफिनेटली, अगर नहीं रखते होगे तो कॉपी रखा करना और उस पर छोटा छोटा लिखते जाना। जब तुम लोग को इसका पीडीएफ मिल जाएगा उसमें लिख लेना, या तो कॉपी में नोट्स बना लेना, और जो जो एक्स्ट्रा लिख रहे हैं, जो जो एक्स्ट्रा वर्ड लिख रहे हैं, एक्स्ट्रा टर्म लिख रहे हैं, उसको तुम लोग लिखते जाना, उसमें नोट्स में लिख लेना। ये क्लास नोट ये हम प्रोवाइड करेंगे एक साथ में जब चैप्टर खत्म होगा तो सबका पीडीएफ, लेकिन वो भी लिखना जरूरी है, तब जाके तुम्हें अंडरस्टैंडिंग में बढ़िया रहेगा, इसलिए इसको लिख लिया करो कॉपी में। ओके, या मान लो अभी ही लिखना चाहते हो तो बाद में इसको फिर से चला के, जब अभी जो क्लास पढ़ा रहे हैं, ठीक है, जब समझ गए तो समझने के बाद जब क्लास खत्म हो जाएगा तो इसको फिर से खोलोगे। इसीलिए यूट्यूब पे बता रहे हैं, गूगल मीट या जियो मीट पे नहीं बता रहे, यूट्यूब पे बता रहे, क्योंकि ये रह जाता है तुम्हारे पास और बाद में अगर छूट जाता है तो फिर से लिख सकते हो, इसको नोट्स बना सकते हो, क्लास नोट्स, ठीक है। ये तो देंगे ही देंगे, प्लस बाद में इसको लिख भी लेना है। आगे बढ़ते हैं। It involves both meiosis and mitosis. आगे daughter organisms generally differ from the parents. इसका जो डॉटर ऑर्गेनिजम्स होगा, बच्चा जो होगा पेरेंट्स से डिफर करेगा, डेफिनेटली डिफर करेगा। कारण है, हाँ, बहुत रेयर केस में ही होगा जो कि डिफर नहीं करेगा। कारण है कि मेल और फीमेल दोनों से आ रहा है, प्लस यहाँ पर वेरिएशन हो रहा है, क्रॉसिंग ओवर हो रहा है, तो कुछ ना कुछ तो चेंजिंग होगा ही होगा। तो यहाँ पर जनरली जेनेटिकली डिफरेंट रहेगा, जेनेटिकली डिफरेंट रहेगा, मॉर्फोलॉजिकली सेम हो भी जाए लेकिन जेनेटिकली, जेनेटिकली दोनों से, मेल से और फीमेल से दोनों से डिफरेंट होगा। Multiplication is not so rapid as in asexual reproduction. Asexual reproduction में जितना स्पीड में मल्टीप्लिकेशन होता है, नंबर बढ़ता है ऑर्गेनिज्म्स का, Sexual Reproduction में उतना फास्ट नहीं होता। क्लियर है? यहां तक क्लियर है सबका? ओके, आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट्स हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहां तक सबका क्लियर हो गया होगा। अब देखते हैं हम लोग इवेंट्स और stages in sexual reproduction. Pen उल्टा है। इवेंट्स और स्टेजेज इन Sexual Reproduction, कौन कौन सा स्टेजेज है और इवेंट्स है। तो यहाँ पर मेन रूप से तीन इवेंट्स है, तीन स्टेज है Sexual Reproduction का। नंबर वन है प्री फर्टिलाइजेशन, नंबर टू है फर्टिलाइजेशन और तीसरा है पोस्ट फर्टिलाइजेशन। ये थ्री स्टेजेज है Sexual Reproduction में। तो हम लोग एक एक करके तीनों को देखते हैं। पहला है इवेंट्स ऑफ प्री फर्टिलाइजेशन, मतलब प्री फर्टिलाइजेशन के पहले का जो इवेंट्स है वो इसमें शामिल है। क्या क्या? गैमिटोजेनेसिस। गैमिटोजेनेसिस मतलब जैसे गैमेट का फॉर्मेशन, ये मेल गैमेट और ये है फीमेल गैमेट, ठीक है। तो गैमेट का जो फॉर्मेशन होता है इसे हम लोग गैमिट गैमिटोजेनेसिस कहते हैं, प्रोसेस ऑफ मियोसिस। मियोसिस के द्वारा जो गैमेट का फॉर्मेशन हो रहा है उसे हम लोग गैमिटोजेनेसिस कहते हैं, ठीक है। तो जैसे मेल में स्पर्म का फॉर्मेशन होगा, फीमेल में ओवम या एग का फॉर्मेशन होगा, तो ये जो प्रोसेस है ओवम या एग स्पर्म का फॉर्मेशन हो रहा है, प्रोसेस कहलाता है गैमिटोजेनेसिस नॉर्मल बॉडी से। और उसका गैमिट ट्रांसफर, गैमिट का ट्रांसफर मेल और मेल मेल से गैमेट मतलब मेल ऑर्गन से गैमिट का ट्रांसफर जब फीमेल तक होता है उसे गैमिट ऑफ ट्रांसफर भी कहते हैं। तो यहाँ पर ट्रांसफर, अगर प्लांट्स वगैरह में ट्रांसफर की बात करें तो आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे, प्लांट में जब पढ़ेंगे तो उसको कहते हैं पॉलिनेशन। इसे हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, पिछले साल भी इससे बहुत सारा क्वेश्चन आया था, ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मतलब transfer of male gamete from the female, from male to female is known as pollination. ये आगे चल के हम लोग इसे भी देखेंगे। सेकंड प्रोसेस है फर्टिलाइजेशन। यहाँ पर देखो एक गैमिट है, दूसरा गैमिट आपस में फर्टिलाइज कर रहा है, फ्यूज कर रहा है। जब दो male gamete and female gamete आपस में जुड़ रहा है इसे हम लोग फर्टिलाइजेशन कहते हैं। Fusion of gamete to form a diploid zygote, मतलब यहाँ पर फर्टिलाइजेशन में फ्यूजन ऑफ गैमिट हो रहा है to form a diploid zygote. Zygote, diploid zygote term क्यों यूज किए? क्योंकि यहाँ पर जो गैमिट का फॉर्मेशन हुआ है मियोसिस डिवीजन के द्वारा, और मियोसिस में गैमिट में क्रोमोसोम का संख्या एन हो गया है, तो यहाँ पर N N N two N मतलब हैप्लॉइड एंड हैप्लॉइड, ये हैप्लॉइड ये हैप्लॉइड मतलब मेल फीमेल। जैसे यहाँ पर दो गैमेट हैं, एक है एन दूसरा है एन, जब गैमेट से जायगोट का फॉर्मेशन हो जाएगा तो ये हो जाएगा टू एन, डिप्लॉइड जायगोट का फॉर्मेशन होगा। फर्टिलाइजेशन दो प्रकार का होगा, एक तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन हो सकता है, दूसरा इंटरनल फर्टिलाइजेशन हो सकता है। पहले एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन जैसे फ्रॉग हो गया, फिश हो गया, तो यहाँ पर क्या होता है, जो स्पर्म होता है मेल का वो फीमेल के बॉडी के अंदर नहीं डाला जाता, मतलब फ्रॉग में नहीं जाता, फीमेल फ्रॉग में नहीं जाता वो स्पर्म। मेल क्या, फीमेल क्या करती है, वो एग को पानी में डाल देती है, तो मेल से स्पर्म पानी में चला जाता है, पानी में डालता है, और पानी में मतलब वाटर मीडियम में यहाँ पर फर्टिलाइजेशन होता है। तो फीमेल बॉडी के अंदर नहीं हुआ, फीमेल बॉडी के बाहर हुआ, इसलिए इस तरह के फर्टिलाइजेशन को एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। ऐसे आजकल ह्यूमन, ह्यूमन बींग्स में भी एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होने लग गया है। जो टेस्ट ट्यूब होता है ना, टेस्ट ट्यूब बेबी, तो वहां पर फीमेल बॉडी के अंदर में फर्टिलाइजेशन नहीं होता, फीमेल से एग या ओवम को लिया जाता है, ओवम को, और मेल के स्पर्म को टेस्ट ट्यूब में आर्टिफिशियली फर्टिलाइज करवाया जाता है। तो ये एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, ये एक्सेप्शन कैसे, लेकिन यहाँ पर इसीलिए हम हर जगह बोलते हैं जनरली, जनरली टर्म का यूज करते हैं, नॉट ऑलवेज, क्योंकि एक्सेप्शन इज ऑलवेज देयर। तो ये टेस्ट ट्यूब बेबी जो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन का एग्जांपल है, ये फीमेल बॉडी के बाहर में फर्टिलाइजेशन होता है, लेकिन नॉर्मली अंदर में होता है।
तो जहां पर फर्टिलाइजेशन फीमेल बॉडी के अंदर में होता है उसे इंटरनल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। क्लियर है यहाँ पे। अब आगे है पोस्ट फर्टिलाइजेशन, मतलब फर्टिलाइजेशन जब हो गया तो उसके बाद क्या होगा। तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन क्या क्या इवेंट्स, पहला नंबर जायगोट। जाहिर सी बात है जब फर्टिलाइजेशन हुआ तो वहां पर जायगोट का फॉर्मेशन होगा। नंबर टू एम्ब्रायोजेनेसिस। अब जायगोट जैसे बन गया, टू एन मिला और ये जायगोट का फॉर्मेशन हो गया दो गैमिट को मिलने के बाद, तो यहीं से इंडिविजुअल थोड़ी बन गया, न्यू इंडिविजुअल, नो। अब यहाँ पर एम्ब्रायोजेनेसिस होगा, एक से दो माइटोसिस होगा, एक से दो, दो से चार, चार से चार से आठ, आठ से दस, ऐसे होते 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 होते, मतलब जब ह्यूमन बींग्स में की एग्जाम्पल ले लो, जब एग और ओवम और स्पर्म मिलता है तो छोटा सा, जो कि अपने आंख से नजर नहीं आएगा नॉर्मली, मतलब माइक्रोस्कोप वगैरह लगाना पड़ेगा, तो वो बढ़ते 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 इतना बड़ा होता है। जैसे कि मेरा देख लो, तुम लोग को नजर आ रहा है ना, इतना बड़ा, इतना बड़ा नजर आ रहा है ना, लेकिन शुरू में इतना बड़ा थोड़ी थे, एक सेल का बने हुए थे, सिंपली एक जायगोट थे। जायगोट से एम्ब्रायोजेनेसिस हुआ, फिर ऑर्गेनोजेनेसिस हुआ, ऑर्गेनोजेनेसिस के बाद ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हुआ, और आज यहाँ पर तुम लोग के सामने खड़ा है वर्चुअली, नॉट ओरिजिनली, वर्चुअली तुम लोग के सामने खड़ा है और तुम लोगों को बता रहे हैं। तो इतना सारा प्रोसेस हुआ और ये सब का सब कहलाता है पोस्ट फर्टिलाइजेशन। ठीक है, तो स्टूडेंट्स ये सारा चीज डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे, सब कुछ पढ़ेंगे, पोस्ट फर्टिलाइजेशन, एम्ब्रायोजेनेसिस, ये सब कुछ पढ़ेंगे। सो तुम लोग को रेडी रहना है कि तुम लोग को विशेष पढ़ना है, because you have to become a future doctor. Okay, तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं टाइप्स ऑफ गैमीट। अब हम लोग गैमीट का टाइप देखेंगे। तो टाइप ऑफ गैमीट में एक है आइसोगेमी, दूसरा एनाइसोगेमी और तीसरा है ऊगेमी। अभी जो हम gamete gamete gamete, fusion of gamete, formation of gamete पर है, अब यहाँ पर टाइप्स ऑफ गैमीट देखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो हम हम लोग देखेंगे वो है आइसोगेमी। ठीक है, तो fusion of morphologically similar gamete. अगर मॉर्फोलॉजिकली मतलब वो नजर आ रहा है मॉर्फोलॉजिकली, नॉट सेक्सुअली बोले, मॉर्फोलॉजिकली। इंटरनली अगर बोलेंगे तो नहीं होगा, क्योंकि इंटरनली एक मेल की तरह और एक फीमेल की तरह बिहेव कर रहा है। ओके, इंटरनली एक मेल और एक फीमेल की तरह बिहेव कर रहा है, लेकिन यहाँ पर लेकिन आपस में देखने में एकदम बिल्कुल सेम है। सो यहाँ पर मॉर्फोलॉजिकली टर्म का यूज कर रहे हैं। So fusion of morphologically similar gamete is known as isogamy. Number one, isogametes मतलब सेम स्ट्रक्चर एंड साइज। यहाँ पर स्ट्रक्चर और साइज दोनों सेम होगा। ठीक है, स्ट्रक्चर भी सेम होगा और साइज भी सेम होगा, तो इसको हम लोग आइसोगेमी कहेंगे। और इसका एग्जाम्पल है क्लेमाइडोमोनास, माइक्रोसिस्टिस एंड क्लैडोफोरा। देख रहे हो यहाँ पर फ्यूजन हो रहा है, दोनों सेम साइज का है, सेम साइज का गैमीट बना, दोनों में सेम सेम फ्लैजेला हुआ, बस एक मेल की तरह बिहेव कर रहा है, एक मेल की तरह बिहेव कर रहा है और एक फीमेल की तरह बिहेव कर रहा है, बस इतना ही डिफरेंस है, इसीलिए इसको मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर बोलेंगे।
एग्जाम्पल फिर से क्लेमाइडोमोनास, माइक्रोसिस्टिस एंड क्लेडोफोरा, ये एग्जाम में आएगा तुम लोग का, इसलिए सबको थोड़ा सा बढ़िया से समझो, और जब बढ़िया से समझोगे तो याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर ठीक से नहीं समझे तो याद करने की जरूरत पड़ जाएगा। और बायोलॉजी में इतना ज़्यादा है, इतना ज़्यादा है कि याद करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। इसलिए तुम लोग कोशिश करो कि क्लास में ही रेगुलर क्लास अटेंड करके अगर एक बार में समझ में ना आए तो बीच में पूछ लो कि इस चीज़ को फिर से बताइए सर, हम बताएंगे, ठीक है। इवन तुम लोग क्लास एट का क्लास ज्वाइन करना, कभी देखना कि क्लास एट का भी स्टूडेंट पूछ लेता है कि सर हमको समझ में नहीं आया, फिर से बताइए, और हम फिर से बताते हैं। तो तुम लोग तो क्लास ट्वेल्व का स्टूडेंट है, neet का स्टूडेंट है, ठीक है। तो तुम लोग neet का तैयारी कर रहे हैं तो पूछना ही चाहिए अगर समझ में ना आए तो। और अगर फिर भी समझ में ना आता है, फिर से दोबारा अगर हम बता दिए क्लास में फिर भी समझ में नहीं आता, तो बाद में भी फ़ोन करके पूछ लोगे। हमारा घर अगर डिगबोई से बिलोंग कर रहा है तो डायरेक्टली फिजिकली विजिट कर लोगे, या तो बीच बीच में डिमांड करोगे कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करना है तो हम जियो मीट हो या गूगल मीट हो या टेलीग्राम हो, जैसे भी हो वीडियो कॉल करके तुम लोग को बताएंगे। टेंशन नहीं लेना, कॉल हम कर देंगे, ठीक है। तुम खाली हमें मैसेज कर देना, कॉल करके जब हमको टाइम मिलेगा हम बता देंगे तुम लोगों को डायरेक्टली। लेकिन किसी भी तरीके से कन्फ्यूजन नहीं रहने देना है, क्योंकि अगर कन्फ्यूजन रहने दिए डॉक्टर कैसे बनोगे? मान लो अगर तुम ठीक से सीख नहीं पाए तो फिर वैसा ही डॉक्टर बनोगे ना, पेट में जाके सीजर छोड़ोगे, हाँ ऑपरेशन करोगे, पेट में ही सीजर छोड़ दोगे, जो सुने होगा नहीं तो ऐसा ही होगा। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, समझ के अच्छे तरीके से पढ़ना है, ओके। आगे बढ़ना है anisogamy. Anisogamy fusion of gametes which are structurally similar but different in size. मतलब यहाँ पर कि स्ट्रक्चर तो सिमिलर है, सेम स्ट्रक्चर, लेकिन उसका साइज अलग अलग है। मतलब देखने में एक ही जैसा लगता है मॉर्फोलॉजिकली, लेकिन साइज अलग है। तो इस तरह के, के गैमेट्स को एनाइसोगैमी कहते हैं। जैसे यहाँ पर देख लो दोनों, इसका भी एग्जांपल है क्लेमाइडोमोनास ब्राउनी। क्लेमाइडोमोनास ब्राउनी में एनाइसोगैमी पाया जाता है। तो देखो यहाँ पर दो गैमीट है, ओहो मेरे पीछे है ना, अच्छा ये दिख रहा है अब नहीं दिख रहा होगा, मेरे पीछे देखो तो ये, ये जो है बोर्ड, बोर्ड के पीछे है, मतलब ये जो लिखने वाला मेरा है इसके पीछे थोड़ा ठीक से देखो, दिख रहा है सबको? दिख रहा है कि नहीं मुझे देखना पड़ेगा। हम्म, तो तुम लोग को दिख रहा है। तो यहां पर देखो एक है बड़ा एक है छोटा, जो पिंक कलर का है वो बड़ा, जो आ, ब्लू कलर का है वो छोटा है, ठीक है। दिख रहा है सबको? इसके नीचे, इसके नीचे ढक गया है, हम हटा देंगे इसको आगे, या तो इसको नीचे कर देंगे। अभी तो इसी से काम चला लो, ठीक है, अभी इसी से काम चला लो तुम लोग। तो यहाँ पर ये जो है एक बड़ा है और एक छोटा है।
अच्छा चलो, ये हैंग कर रहा है मेरे पास में। अच्छा अब क्लियर है, अब तो हैंग नहीं कर रहा मेरे पास में, ये हैंग करना स्टार्ट हो गया। हम्म, ठीक है। तो ये जो दो स्ट्रक्चर है, तो यहाँ पर जो बड़ा स्ट्रक्चर है वो फीमेल की तरह एक्ट कर रहा है, जो छोटा स्ट्रक्चर है वो मेल की तरह एक्ट कर रहा है। तो यहाँ पर एक बड़ा एक छोटा का सवाल क्यों है? तो जो बड़ा है, जो फीमेल नॉर्मली बड़ा होता है, तो यहाँ पर जो एक बड़ा है एक छोटा, इसलिए इसको एनाइसोगेमी कहते हैं, और ये क्लेमाडोमोनास ब्रोनी में ये पाया जाता है। दूसरा है, मतलब तीसरा टाइप है ऊगेमी, तुम लोगों को दिख रहा होगा तीसरा वाला, यहाँ पर भी फोटोग्राफ में तीसरा वाले में भी तो फोटो में प्रॉब्लम है, थोड़ा सा नहीं दिख रहा, तो सेम है देख लो, फिर भी लगभग दिख रहा है, मैं साइड हट गया हूं। तो यहां पर fusion of, fusion of a large non motile female gametes and a small motile male gamete. यहां पर fusion of a large motile female gamete, non motile sorry, female जो है वो नॉन मोटाइल फीमेल गैमीट होगा, और जो motile small motile male gamete होगा उसको हम लोग ऊगेमी कहते हैं। ऊ, ऊ मतलब फीमेल, यहाँ पर ऊगेमी टर्म का यूज किया गया है, ये है फीमेल। तो फीमेल बड़ा है, साइज फीमेल गैमीट का बड़ा होता है और मेल का छोटा होता है। फीमेल का बड़ा इसलिए होता है क्योंकि स्पर्म का मतलब मेल गैमीट का जो न्यूक्लियस होता है वो फीमेल के अंदर जाता है, नंबर वन। नंबर टू, ये फीटस को न्यूट्रिशन भी तो देना है बच्चे को, जो जब वो बच्चा रहेगा काफी छोटा रहेगा तो उसको खाना की भी तो जरूरत पड़ेगी, इसीलिए फीमेल गैमीट का साइज बड़ा रहता है because of the presence of nutritious substance normally known as yolk. Yolk उसमें प्रेजेंट रहता है, योक जो कि न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, अ, फीटस को, डेवलपिंग यंग वंस को, इसीलिए इसको ऊगेमी कहता हूँ। इसलिए इसी योक प्रेजेंट जो होता है इसी के कारण उसकी साइज थोड़ा सा बड़ा होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब इससे हम लोग आगे बढ़ते हैं, और तुम लोग अगर कॉपी में लिख रहे हो तो लिख लेना आगे इसको। तो यहां तक सभी को क्लियर हो गया। अब आते हैं रिप्रोडक्टिव फेजेज इन प्लांट्स। अब प्लांट्स में रिप्रोडक्टिव फेजेज क्या-क्या है इसे हम लोग एक एक करके देखेंगे, क्योंकि हम लोग का मेन रूप से रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स चल रहा है। ओके, तो रिप्रोडक्टिव फेजेज इन प्लांट्स में ही मोनोकार्पिक प्लांट, मतलब प्लांट जो अलग-अलग प्रकार का होता है वो क्या-क्या होता है वो देखते हैं।
Monocarpic plant flowers only once in their life, मतलब वैसा प्लांट जो कि अपने लाइफ टाइम में एक ही बार उसमें, अ, फ्लावर्स एंड फ्रूट्स होता है, उसे हम लोग मोनोकार्पिक प्लांट्स कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे गेहूँ है, ऑल एनुअल, जितना भी एनुअल प्लांट्स है वो सबका सब मोनोकार्पिक प्लांट होता है। फॉर एग्जाम्पल वीट, राइस, जब वो एक बार पौधा हो जाता है उसके बाद वो कभी नहीं होता, वही उसका लास्ट होता है, ठीक है, वो उसका पौधा ही मर जाता है, फिर से अगला सीजन आता है। तो ऐसा प्लांट जो कि अपने होल लाइफ में एक ही बार उसमें फ्रूटिंग एंड सीडिंग होगा, फ्लावरिंग होगा, उसे हम लोग मोनोकार्पिक प्लांट्स कहेंगे, ठीक है। तो जितना भी एनुअल प्लांट्स है वो सबका सब मोनोकार्पिक है। ऑल बाइनियल प्लांट्स, जितना भी बाइनियल प्लांट्स है, एक साल से ज्यादा दिन तक रहने वाला, मतलब दो साल तक रहने वाला, उसे बाइनियल कहते हैं। तीन साल तक रहने वाला ट्राइनियल कहते हैं। ऑल एनुअल, एनुअल मतलब एक साल रहने वाला, बाइनियल मतलब दो साल रहने वाला। तो जितना भी बाइनियल प्लांट्स है वो सबका सब मोनोकार्पिक प्लांट होगा। बाइनियल प्लांट्स में कौन कौन है? गाजर है, मूली है, मतलब कैरेट है, रेडिश है इंग्लिश में, हिंदी में तो उसको गाजर मूली ही कहते हैं। तो कैरेट है, रेडिश है, ये सबका सब बाइनियल है, एक ही साल में उसमें सीड का फॉर्मेशन नहीं होता, जो मार्केट में बिकता है और जो रूरल एरिया से बिलोंग करते हो, जो मूली गाजर कभी खेत में लगाए हो देखे होगे, फर्स्ट ईयर में उसमें फूल नहीं होता, उसको फिर से लगाना पड़ता है, दो साल में होता है, एक साल में तो सिर्फ मूली होता है या तो सिर्फ गाजर होता है, सीड नहीं होता, तो दो साल जब हो जाता है तो होता है, इसलिए उसको बाइनियल प्लांट्स कहते हैं, ठीक है। आगे है, फिर से यहाँ पर फोटो देखने में तुम लोगों को कुछ दिक्कत हो रहा होगा यार, गलत, इसको और नीचे करना चाहिए, जिसमें हम लिखते हैं इसको थोड़ा सा और नीचे करना चाहिए। अच्छा, आगे से हम अगला दिन से कोशिश करेंगे, तुम लोग में, अ, फोटो वगैरह ज़्यादा होता है तो मेरे हटने के बाद नजर आ रहा होगा। अच्छा, ऊपर वाला तो दिख रहा है। एक है स्राबेंथियम, स्राबेंथियस खुतियानो, जिसको कि हमको, हम लोग, अ, नीला कुरिनी, कुरिंजी कहते हैं, नीला कुरिंजी। ये क्या होता है? फ्लावर वंस इन 12 ईयर्स, मतलब 12 साल में नीला कुरुन, अ, कुरिनी, ये एक्चुअली कि केरला में पाया जाता है, केरला, कर्नाटका एंड तमिलनाडु में पाया जाता है, इसीलिए इसको थोड़ा बोलने में पता है ना, वो लोग का नाम भी वैसा ही होता है, मतलब जो साउथ इंडियन है इसको आसानी से बोल पाएगा, हम लोग को बोलने में थोड़ा दिक्कत होगा। नीला कुरिंजी, नीला कुरिंजी जो नॉर्थ इंडियन है उसको थोड़ा बोलने में दिक्कत होगा, नॉर्थ ईस्ट इंडियन को भी बोलने में दिक्कत होगा, कारण कि जो जिस एरिया का रहने वाला है उस, उसका नाम नॉर्मली उसी ढंग का रहता है और उसको बोलने में आसानी होता है। सो, तो ये नीला कुरुनी का, कुरिंजी का क्या है कि फ्लावर्स वंस इन 12 ईयर्स, 12 साल में एक बार फ्लावर होता है। तो ये हो गया मल्टी एनुअल, मतलब 12 साल का हो गया, लेकिन ये भी मोनोकार्पिक ही है, तो इसके बारे में एग्जाम में पूछा जा सकता है। और जो नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टूडेंट्स है उसके लिए, या नॉर्थ इंडियन में ऐसे सभी जगह होता है, ये है Few perennial plants like Bambusa, Bambusa tulda flowers once in 50 to 100 years. Bambusa tulda, अ, सभी को पता होगा बैम्बूसा टुल्डा क्या होता है। बैम्बू, बांस का जो पेड़ होता है वो, तो नॉर्थ ईस्ट में ये बहुत ज़्यादा पाया जाता है, नॉर्थ ईस्ट के जंगलों में, आ, मध्य प्रदेश के जंगलों में भी पाया जाता है, बिहार में भी बहुत सारा है। तो जंगल के साथ साथ दूसरे एरिया में भी ये बैम्बू का है। ये पेरिनियल प्लांट्स है, मतलब बरसों तक रहने वाला। लेकिन इसमें जो फूल एंड फ्लावर्स होता है, फ्लावरिंग, आ, सबसे पहले हम बैम्बू में सुने थे कि बैम्बू में भी फ्लावर्स होता है, लेकिन हम कभी देखे नहीं थे। तो जब हम कान्हा नेशनल पार्क गए थे मध्य प्रदेश, कान्हा नेशनल पार्क घूमने के लिए, तो वहाँ पर हम पहली बार अपने लाइफ में बैम्बू में फ्लावर्स एंड फ्रूट्स देखे, फर्स्ट टाइम। तो क्योंकि इसमें पचास साल, 50 से 100 साल में होता है, तो जाहिर सी बात है उतना दिन तक रहने कौन देता है अगर अपने एरिया में रहता है तो। तो first of all Kanha national park में हमको देखने के लिए मिला था ये। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ तक सबको क्लियर होगा। ये हो गया मोनोकार्पिक प्लांट्स। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे है, बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है ये, अच्छा यहाँ पर रख देते हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा ऐसे यहाँ से। अगला है बारी पोलीकार्पिक प्लांट्स का। तो पोलीकार्पिक प्लांट्स क्या आता है? Perennial plants flowers repeatedly at interval every year. मतलब पेरिनियल प्लांट्स उसको कहेंगे जो कि रिपीटेडली किसी एक पार्टिकुलर, मतलब प्रत्येक एक साल के इंटरवल पे, अ, फ्रूट्स एंड फ्लावर्स होता है, उसे हम लोग पोलीकार्पिक प्लांट्स कहते हैं। इसके पहले क्या था? मोनोकार्पिक प्लांट, जो कि अपने फुल लाइफ में, अपने पूरे जिंदगी में सिर्फ एक ही बार होता है। लेकिन जो पोलीकार्पिक प्लांट्स होता है वो फुल लाइफ में प्रत्येक साल होता है, मतलब प्रत्येक साल पे रिपीट होता है, एक रेगुलर इंटरवल हम लोग कह रहे हैं। Flowers at regular interval of the year, for examples apple, mango, orange, grape vine etcetera. मतलब एप्पल जो हो गया, मैंगो, ऑरेंज, ग्रेप, ये सब का सब प्रत्येक साल में रिपीट होता है, मतलब प्रत्येक एक साल पे होता है। ठीक है, आगे है flowers throughout the year, for example China rose. Perennial polycarpic में वो भी एग्जाम्पल है जो कि सालों भर रहता है, जैसे कि चाइना रोज पूरा साल रहता है, सालों भर इसमें फ्लावर्स होते रहता है, 12 महीना, ऑल द ट्वेल्व, ट्वेल्व मंथ इसमें फ्लावर्स होते रहता है। ये भी पोलीकार्पिक का ही एग्जाम्पल है। क्लियर यहाँ तक। अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। अब है दो प्रकार का अलग अलग प्रकार का प्लांट्स होगा, एक होगा डायोसियस प्लांट्स, एक होगा monoecious plants. Sexuality in organisms हम लोग स्टडी कर रहे हैं। सेक्सुअलिटी अभी तक था, अ, फ्लावरिंग एंड फ्रूटिंग के आधार पे हम लोग डिवाइड किए थे, अब है सेक्सुअलिटी के आधार पे, सेक्सुअलिटी इन ऑर्गेनिज्म, तो एक है डायोसियस और दूसरा है मोनोसियस।
डायोसियस हम लोग उसको कहेंगे organism that produces either male और फीमेल गैमेट, मतलब ऐसा प्लांट्स या तो वो मेल गैमेट को प्रोड्यूस करेगा या तो फीमेल गैमेट को प्रोड्यूस करेगा, उसे हम लोग डायोसियस, डायोसियस कहेंगे। और मोनोसियस किसका? Organism that produces both male and female gametes, मतलब मेल और फीमेल गैमेट्स दोनों एक साथ प्रोड्यूस करता है एक ही में, ठीक है, मेल और फीमेल दोनों प्रोड्यूस करता है मोनोसियस। डायोसियस, डायो, डाय बोले तो टू, मोनो बोले तो वन, जिसमें टू पेरेंट्स होगा मतलब मेल फीमेल अलग अलग होगा डायोसियस, जिसमें वन पेरेंट होगा बोले तो मेल फीमेल दोनों एक ही पे होगा, पेरेंट प्लांट बोल देते हैं, ठीक है, ठीक रहेगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। जिसमें दो अलग अलग प्लांट्स के ऊपर, अ, मेल अलग फीमेल अलग होगा उसको हम लोग डायोसियस, क्योंकि अलग अलग है, याद रखना डाय मतलब टू, मोनो मतलब एक, जहां पर कि एक ही के ऊपर मेल और फीमेल दोनों होगा उसको हम लोग कहेंगे मोनोसियस, जिसमें अलग अलग पे होगा उसे हम लोग कहेंगे डायोसियस। क्लियर, इस बात से याद रखना, नहीं तो कंफ्यूजन क्रिएट होता है। और तुम लोग याद करो फर्स्ट ईयर से ही, अलेवन में जिस समय तो उस समय से भी कंफ्यूज कर रहे हैं, और जो रिपीटर स्टूडेंट है उसको तो पता ही होगा ये कंफ्यूजन क्रिएट करने वाला है, लेकिन अब कंफ्यूजन नहीं होगा क्योंकि हम बता रहे हैं tribhuwan KUMAR BHARTIYA। तो डाय मतलब अलग, मतलब दो, मोनो मतलब एक, मतलब जब दो अलग अलग प्लांट्स पेरेंट्स होगा तो डायोसियस, जब एक ही होगा तो मोनोसियस, ठीक है। तो ये डायोसियस क्या होगा? यूनिसेक्सुअल कंडीशन, यहाँ पर यूनिसेक्सुअल है मतलब प्लांट्स में या आइदर मेल है या तो फीमेल है फ्लावर। यहाँ पर क्या बाइसेक्सुअल और हर्माफ्रोडाइट, मतलब बाइसेक्सुअल होगा मतलब यहाँ पर मेल फीमेल दोनों प्लांट होगा, फ्लावर होगा, या हर्माफ्रोडाइट होगा मतलब एक ही में मेल फीमेल दोनों होगा। फॉर एग्जाम्पल अर्थवॉर्म के बारे में, अर्थवॉर्म तो तुम लोग अच्छे तरीके से देखे होगे, तो अर्थवॉर्म में मेल और फीमेल दोनों एक ही में होता है, अलग अलग नहीं होता। मेल अर्थवॉर्म और या फीमेल अर्थवॉर्म नहीं होता, दोनों, अ, सेक्स प्रोड्यूसिंग मतलब मेल गैमेट फीमेल गैमेट दोनों प्रोड्यूसिंग ऑर्गन्स एक ही एक ही में होता है। तो अब ये क्या है, यूनिसेक्सुअल में heterothallic produces gamete with no morphological और physiological differences, examples mucor, cockroach, birds, mammals etcetera. मतलब हेट्रोथैलिक होगा produces gametes with no morphological और फिजियोलॉजिकल डिफरेंसेस, मतलब यहां पर हेट्रोथैलिक होगा, अलग अलग पे होगा और यहां पर मॉर्फोलॉजिकली डिफरेंस नहीं पाया जाएगा, मॉर्फोलॉजिकली या फिजियोलॉ-, फिजियोलॉजिकल डिफरेंस ऑर्गेनिज्म में नहीं पाया जाएगा। इसका बेस्ट एग्जांपल म्यूकर है, कॉकरोच है, बर्ड है, देख के पता चलता है क्या, तो वहां पर जो गैमेट प्रोड्यूस हो रहा है दोनों का सेम सेम है, ठीक है। कॉकरोच को देख के पता चलता है कि मेल है कि फीमेल है, बहुत बारीकी से देखना पड़ेगा। मोनोसियस में क्या है, होमोथैलिक होगा। होमोथैलिक बोले तो प्रोड्यूसेस गैमेट्स विथ मॉर्फोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल डिफरेंसेस, वो हो गया होमोथैलिक। एग्जाम्पल है इसका राइजोपस स्टोलोनिफर, मतलब जहां पर कि एनिमल्स, अ, प्लांट्स है राइजोपस स्टोलोनिफर, यहां पर प्रोड्यूसेस गैमेट विथ मॉर्फोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल डिफरेंस, यहाँ पर मॉर्फोलॉजिकल या फिजियोलॉजिकल डिफरेंस यहाँ पर रहेगा मोनोसियस में, एक ही पे प्रोड्यूस हो रहा है लेकिन अलग-अलग होगा। यहाँ पर क्या है कि अलग-अलग में प्रोड्यूस हो रहा है लेकिन सेम होगा, हम्म, अलग-अलग प्रोड्यूस हो रहा है लेकिन सेम होगा। यहाँ पर कि सेम पे प्रोड्यूस है लेकिन अलग-अलग होगा, इस बात को याद रखना है। तो प्लांट का एग्जाम्पल है राइजोपस स्टोलोनिफर, ओह मुझे हटना पड़ेगा। और एनिमल्स का एग्जाम्पल है अर्थवॉर्म, स्पॉन्ज, टेपवॉर्म एंड लीच। देख लो अर्थवॉर्म, कॉकरो, अ, जो अर्थवॉर्म को क्या बोलते हैं, चरा, चारा, अच्छा जो भी बोलता हो, अरे मछली मारने में जो यूज करते हो तुम लोग, ज्यादा तुम लोग यूज करते होगे तो आ, आ, राइजो, राइजोपस तो प्ला-, प्लांट सेक्शन में है, एनिमल में है, एनिमल्स में अर्थवॉर्म, स्पॉन्ज, ठीक है, टेपवॉर्म, फीताकृमि और लीच, ये सारा चीज अर्थवॉर्म, स्पॉन्ज, टेपवॉर्म और लीच, ये सब का सब अपना बायोलॉजी स्पेसिमेन मतलब बायोलॉजी लैब में रखा हुआ है। जब स्कूल खुलेगा तो जो स्कूल का स्टूडेंट जब स्कूल आओगे तो ये सारा चीज तुम लोग को दिखलाएंगे, तुम लोग को देखने के लिए मिलेगा। और जो ऑनलाइन स्टूडेंट है किसी दिन वीडियो के द्वारा ये सभी चीज को दिखलाएंगे। हमारे लैब में ये सारा का चीज प्रेजेंट है ओरिजिनल फॉर्म में, ओरिजिनल फॉर्म में। और सबको बता दूं कि ये सब का सब मेरे से भी सीनियर है, मतलब जिस समय मतलब मेरा एज जितना है मेरे से भी पहले वो मर चुका था, तो समझ जाओ कितना पुराना है ये सब चीज। लेकिन सबको लाइव स्पेसिमेन के रूप में स्टोर करके रखा गया हमारे लैब में, और काफ़ी हाईली रिच लेबोरेटरी है हमारा बायोलॉजी का, ठीक है। तो ये सारा चीज़ यहाँ पर तुम लोग को देखने के लिए मिलेगा। और जो स्कूल का स्टूडेंट है अभी तक ध्यान नहीं दिए हुए सही ढंग से कि क्या-क्या चीज़ है हमारे लैब में, लेकिन सही ढंग से देखोगे हाईली रिच लैब है हमारा। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग। सो मूव फॉरवर्ड, यहां तक आई थिंक सबका क्लियर हो गया होगा। अब वही है डायोसियस जिसको हम लोग यूनिसेक्सुअल कहेंगे, और मोनोसियस, ठीक है, जिसको हम लोग मोनोसियस को बाइसेक्सुअल कहेंगे। एक एक करके देखते हैं। मेल फ्लावर्स जैसे staminate flowers and female flower जिसको pistillate flowers are born on different plants. Dioecious में सेक्सुअलिटी इन ऑर्गेनिज्म पढ़ रहे हैं तो यहां पर थोड़ा सा डिफरेंस है, ज्यादा नहीं है। यहां पर डायोसियस फिर से डाई मतलब अलग अलग, मोनो मतलब सेम, एक ही पे। तो जो डायोसियस प्लांट होगा male flowers that is staminate flower, मतलब मेल फ्लावर उसको कहेंगे जिसमें स्टेमिन होगा, मेल गैमेट का प्रोड्यूस करने वाला होगा, या फीमेल फ्लावर मतलब पिस्टिलेट फ्लावर जिसमें कि फीमेल ऑर्गन होगा, are born on different plants, अलग अलग प्लांट पे प्रोड्यूस होता है, पैदा होता है। लेकिन इसमें क्या है, मोनोसियस में जैसे इसका एग्जांपल है प्लांट स्वीट पोटैटो, मोनोसियस का एग्जांपल है स्वीट पोटैटो। इसमें क्या staminate and pistillate flowers on same plant, यहाँ पर स्टेमिनेट एंड पिस्टिलेट फ्लावर्स दोनों का दोनों सेम प्लांट पे प्रोड्यूस होगा मोनोसियस में। इसका एग्जांपल है, अ, date palm, papaya, other plants, इसका एग्जांपल है मार्चेंसिया। डेट पाम खजूर, तो यहाँ पर भाई अलग-अलग होता है। पपाया, प-, मान लो खजूर को तुम लोग कुछ लोग नहीं देखे होंगे क्योंकि सभी एरिया में खजूर नहीं पाया जाता, लेकिन पपाया को तो जरूर देखे होंगे, लगभग almost all over India papaya पाया जाता है। तो यहाँ पर जो देखोगे खास करके डेट को, डेट फार्म को, खजूर को, वो ग्रुप में पाया जाता है, अकेले नहीं पाया जाता। पेपे, पपाया का भी पेड़ देखे होगे, वो भी ग्रुप में होता है। अगर अकेले होता है तो कई बार देखोगे क्या वो निकल गया ऐसा कि उसमें कुछ फ्लावर्स होगा ही नहीं, फूल हो, फ्लावर्स तो होगा बट फ्रूट नहीं होगा क्योंकि वो मेल हो गया है, ठीक है। और फीमेल तभी उसमें प-, फल लगेगा जब आसपास में कहीं पर मेल फ्लावर होगा, क्योंकि अकेला बच्चा थोड़ी पैदा कर सकेगा, क्योंकि वहां पर मेल और फीमेल अलग-अलग प्लांट पे होता है, इसीलिए वो ग्रुप में पाया जाता है जब भी होता है तो। और ये मोनोसियस प्लांट्स होता है उसका कोई जरूरत नहीं है, मोनोसियस में एक ही प्लांट में मेल फीमेल दोनों होता है। For example maize, coconut, cucurbits and other plant like Kara. यहाँ पर मार्चेंसिया इसका एग्जाम्पल है डायोसियस का, और मोनोसियस का एक है कारा, ये एग्जाम्पल है। तुम लोग मेज का प्लांट देखे होगे, डेफिनेटली मेज का देखे होगे, ऊपर में फूल होता है, ठीक है, लेकिन ये हो गया मेल और फीमेल यहाँ पे लगा हुआ रहता है बीच में एक्जियल पोजीशन पे, ताकि ऊपर से जब पॉलन ग्रेन गिरेगा तो फीमेल के ऊपर गिरेगा। और जो भुट्टा होता है मकई, वो यहाँ पर होता है, मैक्सिमम लोग जरूर देखे होंगे, ठीक है। यहाँ तक सभी का क्लियर है। तो ये दोनों में डिफरेंस है और अच्छे तरीके से वो फोटो हम गलत जगह पे बना दिए हम। ये मेज का एग्जाम्पल ऊपर में दे रहे हैं, तुम लोग को दिखा नहीं था। मेज जैसे देखे होगे तो ऊपर में फ्लावर्स होता है और एक्जाइल पोजीशन पे यहाँ पर मकई होता है जो कि हम लोग खाते हैं, जिसको भुट्टा बोलते हैं। कहीं कहीं पे भुट्टा बोलते हैं, अलग अलग जगह पे अलग अलग। अरे बेबी कॉर्न बोलते हैं कुछ लोग, हाँ, तो बेबी कॉर्न यहीं पे होता है। जब बच्चा रहता है, बेबी रहता है तो बेबी कॉर्न, जब बड़ा हो गया तो मेज हो गया भुट्टा, जो पका के खाते हैं और काफ़ी टेस्टी लगता है। मेरे मुंह में तो अभी पानी आ रहा है क्योंकि हम खाए हैं, तुम लोग अगर नहीं खाएगा तो पानी नहीं आ रहा होगा, या जिसको टेस्टी नहीं लगता है अलग बात है, मुझे तो काफ़ी बढ़िया लगता है खाने में। सो, अब यहाँ पर सेक्सुअलिटी इन ऑर्गेनिजम्स अलग अलग का बेस्ट एग्जांपल्स देखते हैं। सेक्सुअलिटी इन ऑर्गेनिजम्स को इसको यहाँ पर रख देते हैं, कोई फोटो नहीं है। तो यहाँ पर सेक्सुअलिटी में देखो एग्जाम्पल हम लोग ऑलरेडी सिर्फ यहाँ पर एग्जाम्पल देख रहे हैं बाइसेक्सुअल एनिमल, जिसका एग्जाम्पल है बाइसेक्सुअल एनिमल का अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म देख लो, ये है अर्थवॉर्म, इस जगह पे क्लाइटेलम रहता है, पीछे में टेल होता है और एक ही में मेल फीमेल दोनों होता है। ये सबका सब पीडीएफ हम तुम लोग को दे देंगे, ठीक है। डायोसियस प्लांट, इसका एग्जांपल है मार्चेंसिया, मेल अलग फीमेल अलग, ठीक है, प्लांट का, ठीक है। और ये कॉकरोच देख लो, bisexual plant, bisexual animal, bisexual animal यहाँ पर, बाइसेक्सुअल में अर्थवॉर्म देखे, कॉकरोच का देख लो, थोड़ा सा डिफरेंस रहता है ये उसका बनावट में। मेल इसमें ओवरी है और इसमें टेस्टिस है, मेल में टेस्टिस है और फीमेल में ओवरी है, दोनों का दोनों इंटरनल होता है, अंदर में होता है, बाहर में नहीं होता, ठीक है। मोनोसियस प्लांट का एग्जाम्पल कारा, जो कि हम लोग पढ़े थे, ये है कारा का फोटो, तुम लोग को दिख रहा है कारा, और जो फोटो नहीं दिख रहा है बाइसेक्सुअल प्लांट वो है स्वीट पोटैटो का ये, ठीक है। इसका सबका सबका पीडीएफ तुम लोग को मिल जाएगा, ठीक है, Telegram Group के थ्रू। Telegram Group बनाए हुए हैं, इसके नीचे हम लिंक दे देंगे आ, Telegram Group पे। Telegram Group इसलिए जरूरी है, ये जो नोट्स तुम लोग को प्रोवाइड करेंगे इसका फाइल बहुत हैवी हैवी होता है, और तुम लोग को पता है कि 16 एमबी से ज़्यादा व्हाट्सएप में ट्रांसफ़र नहीं होता, मतलब व्हाट्सएप के थ्रू नहीं जाता, इसीलिए ज़्यादा हैवी फाइल देने के लिए Telegram Group बनाए हुए हैं। तुम लोग को लिंक देंगे व्हाट्सएप ग्रुप में, तुम लोग उसको उसमें ग्रुप में ऐड हो जाना, तो उससे तुम लोग को नोट्स मिलेगा, ठीक है। तो तुम लोग ऐसे 11 और 12 दोनों का है, क्योंकि दोनों को दोनों जरूरी पड़ेगा, इसीलिए दोनों एक ही में चले जाना, ठीक है। हम लिंक दे देंगे, मतलब 11 का भी देंगे तो तुम लोग डाउनलोड कर लेना, और 12 का भी देंगे तो तुम लोग डाउनलोड कर लेना। और उसको पढ़ना है अच्छे तरीके से, सिर्फ डाउनलोड करने से नहीं होगा, कारण कि कित-, कॉपी में अगर रखने की बात है तो किताब तो बहुत है तुम लोगों के पास, किताब में तो लिखा हुआ है ही है हर चीज़, ठीक है। और अब बारी है एम्ब्रायोजेनेसिस की, और कितना और बचा, एम्ब्रायोजेनेसिस लास्ट है, सोच रहे थे कि आज छोड़ देते हैं, नहीं तो तुम लोग बहुत ज़्यादा टाइम हो गया, लेकिन थोड़ा सा बचा है इसलिए डिस्कस कर लेते हैं, ज़्यादा नहीं है। एम्ब्रायोजेनेसिस क्या होता है? Development of embryo from zygote. Zygote से जो एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है उसे हम लोग एम्ब्रायोजेनेसिस कहते हैं। 5 मिनट स्टूडेंट, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, इसलिए थोड़ा सा होल्ड करो, हम्म, और थोड़ा सा पेशेंस रखो, लंबा हो गया है क्योंकि लंबा टॉपिक है, क्या करेंगे, और थोड़ा डिस्कशन तो करना पड़ेगा। हम्म, तो और स्कूल तो है ही नहीं कि 40 मिनट का ही क्लास फिक्स है कि इतना टाइम में पढ़ाना ही है, अपना क्लास है, ठीक है। तो 10 मिनट 15 मिनट एक्स्ट्रा भी जाए। जब स्कूल में क्लास होता है फिर भी हम 10-15 मिनट एक्स्ट्रा पढ़ाते हैं। कई बार तुम लोग देखे भी होंगे कि कई बार दो, दो क्लास का एक क्लास ले लेते हैं, दूसरा टीचर को भी बोल देते हैं कि नहीं सर आज मेरा ही क्लास होने दीजिए, क्योंकि ये टॉपिक है ना, अगर छूट जाएगा तो कल फिर से शुरू से पढ़ना पड़ेगा, और थोड़ा सा डिसाइडेड है तो थोड़ा सा लेट भी होगा तो एडजस्ट करो। स्कूल में भी जब एडजस्ट करना पड़ता है तो ये तो ऑनलाइन और अपना क्लास है तो एडजस्ट तो होगा ही होगा। और अ, अगर डॉक्टर बनना है, मेडिकल में जाना है तो थोड़ा सा पेशेंस तो रखना पड़ेगा और थोड़ा सा ज़्यादा तो पढ़ना ही होगा। और इवन हम जो पढ़ा रहे हैं उसके अलावा तुम्हें घर में भी और भी पढ़ना है। एनसीईआरटी को तो कम से कम 4-5 बार पढ़ जाना है अच्छे तरीके से, लाइन बाय लाइन। पेंसिल रख लेना या मार्कर हाईलाइटर रख लेना, दाग मार मार के पढ़ना है। तो development of embryo from zygote is known as embryogenesis. अब इसमें तीन प्रकार का ऑर्गेनिज्म होता है, ओविपेरस, विविपेरस एंड ओवोविविपेरस। ये तीन प्रकार का ऑर्गेनिज्म्स होता है, जिसमें कि पहला है ओविपेरस, एनिमल्स ले फर्टिलाइज और अनफर्टिलाइज्ड एग। तो ओविपेरस में आइदर फर्टिलाइज और अनफर्टिलाइज्ड एग एनिमल्स देता है। फॉर अगर example in reptiles, birds, calcareous shell. Reptiles, birds, calcareous shell मतलब कैल्शियम का इसका सेल कवर बना होता है, तो जितना भी रिप्टाइल्स और बर्ड्स है वो अंडा देता है। फर्टिलाइज्ड और अनफर्टिलाइज्ड इसलिए बोल रहे हैं कि अनफर्टिलाइज्ड एक भी कई बार निकल जाता है, जैसे कि जो बॉयलर है ना, फार्म पर वाला जो मुर्गा होता है, मुर्गी, वो जो अंडा होता है वो फर्टिलाइज्ड नहीं होता, उससे बच्चा नहीं होगा, लेकिन अंडा तो निकला मुर्गी के अंदर से, हाँ, तो वो फर्टिलाइज नहीं है, अनफर्टिलाइज, इसलिए यहाँ पर दोनों टर्म यूज कर दिए। तो ये फर्टिलाइज ओविपेरस जो है रिप्टाइल्स एंड बर्ड्स इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। दूसरा होता है viviparous, zygote develops into a young one inside the female body, और इसका मोस्ट ऑफ द मैमल्स इसका एग्जाम्पल है। जाइगोट से यंग वन मतलब बच्चा का जो डेवलपमेंट होता है फीमेल बॉडी के अंदर जब होता है उसे हम लोग विविपेरस कहते हैं। ओवरऑल कह सकते हैं जो अंडा देने वाला है उसे ओविपेरस, जो बच्चा देने वाला है उसको विविपेरस ऑर्गेनिजम्स कहते हैं। इंसान भी उसी में शामिल है विविपेरस में। और जो लास्टली है ओवो विविपेरस, मतलब अंडा भी देता है और बच्चा भी देता है। तो कैसे हो गया? Female retains the egg but do not provide nourishment to embryo, मतलब है कि एग को अपने अंदर तो रखती है फीमेल, लेकिन उसको न्यूट्रिशन नहीं देती है। मतलब जैसे कि ह्यूमन बींग्स हो या मैमल्स हो, उसमें क्या होता है, अम्बिलिकल कॉर्ड लगा रहता है मदर से फीटस के बीच में, और उसी से न्यूट्रिशन होता है। तो जो मदर खाती है न्यूट्रिशियस सबस्टांसेस वही बच्चे में जाता है। लेकिन ओवोविविपेरस में फीमेल के अंदर तो है लेकिन उसको न्यूट्रिशन उसके द्वारा नहीं दिया जाता, मतलब मदर के द्वारा नहीं दिया जाता, ठीक है। Do not provide nourishment to embryo. The female gives birth to young ones. Female जो है बच्चे को जन्म देता है, फॉर एग्जाम्पल मतलब यहाँ पर जन्म भी दिया, अंदर में भी रखा, लेकिन न्यूट्रिशन भी नहीं दिया, इसलिए इसको ओवोविविपेरस कहते हैं। एग्जाम्पल है shark and rattle snake. Rattle snake और शार्क इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। क्लियर है? कुछ टर्म है फ्लैजिलेट और प्लानोगैमेट्स। फ्लैजिलेट और प्लानोगैमेट्स, जिस मतलब ऐसा गैमेट जिसमें कि फ्लैजिला प्रेजेंट रहता है उसे हम लोग फ्लैजिलेट या प्लानोगैमेट्स कहते हैं। इसका एग्जांपल है, ये नया टर्म है, इसको याद रखना, ये नया टर्म है, इसलिए दो चीज याद करना, क्लेमाइडोमोनास एंड माइक्रोसिस्टिस। तो ये फ्लैजिलेट और प्लानोगैमेट्स इसमें प्रेजेंट होता है। नॉन फ्लैजिलेट और एप्लानोगैमेट्स, मतलब जैसे गैमेट है, अगर फ्लैजिला है तो ये वाला कैटेगरी में आएगा, गैमेट है बट फ्लैजिला नहीं है, इसको एप्लानोगैमेट्स या नॉन फ्लैजिलेट कहते हैं, और इसका एग्जाम्पल है स्पायरोगैरा। ठीक है, ये दो एग्जाम्पल है, और ये सभी का सभी तुम्हें ग्रुप में हम लिंक दे देंगे ग्रुप में, और क्लास के नीचे भी आगे से, मतलब आगे से जितना क्लास होगा उसके नीचे हम लिंक दिया करेंगे Telegram Group का, और Facebook Group भी है ठीक है, tribhuwan neet क्लासेस के नाम से फेसबुक ग्रुप भी है, तुम लोग उसमें भी शामिल हो जाना, उसका भी हम लिंक दे देंगे, या तो तुम मेरे प्रोफाइल पे जाके खोजोगे तो मिल जाएगा। और Telegram Group है जिसमें कि हम लोग, अ, तुम लोग को नोट्स प्रोवाइड करेंगे या कभी-कभी वीडियो कॉल किया करेंगे टेलीग्राम के थ्रू, जिसमें कि हम स्पेसिमेन को दिखलाना है, गार्डन वगैरह में घुमाना है। ठीक है, तो इसीलिए Telegram Group में भी शामिल होना जरूरी है, तो इस दोनों में तुम लोग शामिल हो जाना। स्टूडेंट्स अगला दिन तुम लोग टाइम पे आना, मेरा भले ही लेट हो जाए, तुम लोग जानबूझ के, अ, बहुत कम प्रेजेंट रहते हो। तो बाय द वे जिसको भी डॉक्टर बनना है या ट्वेल्थ में ज़्यादा मार्क्स लाना है, 90 प्लस मार्क्स लाना है, उसे क्लास में रेगुलर रहना होगा। और बस कंडीशन है, अगर neet का तैयारी कर रहा है तो इलेवन ट्वेल्थ दोनों में प्रेजेंट रहना, मतलब डेली, डेली क्लास में रहना। और सिंपली अगर बोर्ड का एग्जाम पास करना है तो सिर्फ ट्वेल्थ के क्लास में आने से हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स तो इससे आगे हम लोग अगले क्लास में मिलेंगे। और अगर।